So guys, आज इस वीडियो हम देखेंगे कि कैसे हम CSS की मदद से animations create कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के वाद आपके मन में CSS animations related कोई doubt नहीं रहा जायागा हम इस वीडियो में बिल्कुल basic से start करेंगे और step by step सारे topic CSS animations से जो related हैं उन्हें cover करेंगे तो चलते हैं बिना time waste की अपने text editor पर और coding स्टार्ट करते हैं तो guys यहाँ पर हम आगए हैं अपने vs code में यहाँ पर मैं boilerplate डाल के start करता हूं और यह CSS animations हमें से title दे देते हैं और फिर मैं एक div बनाऊंगा और उससे हम class दे देंगे box तो हमारा यह जो div है हम इसी में सारी animations apply करके देखेंगे इसी के उपर तो हम यह इस box को width दे देते हैं 70 pixels और इसको height दे देंगे हम 700 pixels और फिर हम इसे देंगे इसके बाद background color तो background color I think सही रहेगा red और अब guys यहाँ पर हम CSS को link करके open with live server कर लेते हैं यह हमने करी CSS link और यह open with live server तो यह हमारा box आ गया है अब हम कुछ stack की animation चाहते हैं कि हमारा यह जो box है यह left से right में चला जाए और जब यह ऐसा कर रहे तो बीच में इसका color कुछ और हो और right में इसका color कुछ और हो तो इसके लिए हमने सबसे पहले animation create करनी होगी keyframe rule की मदद से तो यह जो rule है keyframe rule इसी से हम animation पहले सबसे दो create करेंगे फिर हम उस animation को नाम देंगे और उपर उसे bind कर देंगे हमने इसे नाम दिया move और जब हमारी animation 0% पर हो तो हम चाहते हैं कि यह जो हमारा animation 50% पर हो यानि half हो चुकी हो तो उसका जो background color है वो हो जाए उसका salmon salmon भाई बन जाए और 100% जब हमारा animation हो जाए तो उसका जो margin left हो वो हो जाए हमारा 1300 pixel तो यहां हम कर तो है 3900 pixel और हमारा जो background color है वो हम रख लेते हैं ग्रीन रख लेते हैं या फिर blue ही रख लेते हैं तो आप यह हमारी animation बन चुकी है तो अब हमें इस animations को इस element पर apply करना है तो यहां पर हम इस element में डालेंगे animation name और जो हमने वो नाम उस animation को दिया है वो हम लिख देंगे animation name move तो हमारी animation apply हो गई है और अब हम इसको animation duration दे देंगे क्योंकि कुछ duration हमें देनी होगी default 0 seconds होती है तो वो चले गा ही नहीं तो हमने इसे दे दी default 5 seconds तो इच में इसका color salmon है इस टाइडिंग में इसका color कुछ और है और लास्ट में जाते हैं इसका color blue हो जा रहा है पर हम देख रहे हैं जैसे ही मैं refresh कर रहा हूं यह animation work हो जा रही है तो अगर हम इसे site पर लगाएंगे अपनी website पर लगाएंगे तो शायद हम ना चाहें कि हमारी त चाहें कि कुछ time बात करें तो इसके लिए हम use करेंगे animation delay का तो हम यह animation delay कर देते हैं 3 seconds तो इससे क्या होगा कि जब भी हमारा page खुलेगा या page refresh होगा तो उसके 3 seconds बार animation रन होगी तो यह देखे 1,2,3 जैसी मैंने refresh किया उसके 3 seconds बार यह animation रन होगी है तो यही feature है हमारे animation delay का अब हम 4th property देखेंगे animation iteration count यह बहुत ही powerful property है यह specify करती है कि कितनी बार हमारी animation रन होगी तो यह default 1 होती है तो देखें हमारी animation one time रन हो रही है और उसके बाद वो initial state पर जा रही है तो अगर मैं यहाँ पर animation iteration count इसकी कर देता हूं 3 और यहाँ यह animation delay हटा देते हैं हम इसकी need न duration कम कर देते हैं अन्ना यह काफी time लेगी तो यहाँ अब हमारी देखते है animation three time करेगी one two and three times तो अगर यहाँ पर मैं infinite कर दूँ तो यहां कर देते हैं infinite और animation duration कर देते हैं one second तो अब देखते हैं और अब यह अलगी फिला रहा है यह आ रही है जा रही है इस पिलकुल एकदम स्पीड में सब को चोड़ा बहुत भड़ी के लगए है तो यही हमारा फायदा है animation iteration count का अब हमारी next property है animation direction जैसा ही नाम से लग रहा है यह property यह specify करती है कि हमारी animation किस direction में रन होगी तो हमारी जो animation direction default है वो normal होती है अगर मैं यहां पर animation direction कर देता हूं reverse तो हमारी animation reverse order में तो यहां पर हम कर देते हैं alternate reverse तो यह आगे पीछे चलेगी पहले forward reverse और अगर मैं सिर्फ alternate पर भूदो यह पहले reverse फिर forward में चलेगी यह देखिए यह पहले reverse फिर forward गई तो यहां हम अपनी अगली प्रॉपर्टी जोगी एड एनिमेशन टैमिंग फंक्शन उसे समय जएक लिए इस पिलर की जगह तीन अलग अलग बॉक्स कना लेते हैं तो हम उस प्रॉपर्टी को बैटर समझ पाएंगे तो यहां में इसे कॉपी कर लेता हूं फिर यहां पे ह और एक और बार कर देंगे इस है टेस्ट और इन तीनों बॉक्स को हम अलग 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 आईए दे देते हैं ताकि हम इन पे अलग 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 ट्रॉपर्टी लगा पाएं इसको हमाईटी दे देंगे बीटू और इसको हमाईटी दे देते हैं बीटू यह हो गया हमारा औ और यह नीचे चले गए चाहिए तो हमें से पहले तो इसकी हाइट कम कर देंगे और इसे मार्जिन टॉप दे देंगे वन रेम है तो देखते हैं अब हमारे अले अले बॉक्से आ चुके होंगे तो हां गाईस यह थोड़े ज्यादा ही बड़े हो गए तो इसको हम और इसको टुहंड़ कर देते हैं टुहंड़ पिक्सल ठीक रहेगा हां तो अब हमारे एक ही स्क्रीन पर देख रहे हैं बॉक्स तीनों तो अब हम क्या गरेंगे कि यह जो हमारा बॉक्स वन है तो हैस्टाइक भी वन इसमें हम कर देंगे एनिमेशन टाइमिंग फंक्शन लीनियर और फिर हमारा बॉक्स टू है कि उसमें हम कर देंगे एनिमेशन टाइमिंग फंक्शन इस जोगी हमारा डिफॉल्ट होता है और फिर हम भी त्री में कर देंगे एनिमेशन टाइमिंग फंक्शन इस आउट तो यहां आप देख रहे हैं कि इन तीनों की स्पीड अलग अलग होई है तो यहीं वर्क करता है ए हमारे जो एनिमेशन है उसकी स्पीड क्या होगी हमारे जो टैमिंग फंक्शन है इसमें हम और भी वैल्यूज एड़ कर सकते हैं जैसे कि हमने इस करके देख ली इस इन आउट कर ली लीनिया कर ली इसमें इस इन और इस आउट और एक क्यूबिक भी ज़र और होती है जो कि हम अब हम अपनी अगली प्रॉपर्टी देखते हैं एनिमेशन फिल्मोर तो उसका क्या यूजर हम यहां पर देख रहे हैं कि हमारी एनिमेशन हो रही है और जब यह वापिस में लब एनिमेशन पूरी हो जा रही है तो हमारे यह सभी बॉक्स अपनी इनिशल स्टेट पर आ जा रहा है अभी मैं इसका यह हटा देता हूं यह वाली प्रॉपर्टी और यह एनिमेशन डियूरे भी थ्री सेगंड को देता हूं तो हम यह देख रहे हैं हमारी यह सपोज एनिमेशन हुई और यह कंपलीट हूई तो हमारे सारे बॉक्स अपनी इनिशल स्टेट में आव यहां पर मैं अगर forward कर दूंगा और देखते हैं अब तो यह animation हमारी हुई और यह जो हमारी boxes हैं यह जो हमने 100% पर जो styling set करीती है इसकी 100% पर माले left और background color तो end में भी वही styling रही तो यही function हमारे animation fill mode का अब हमारी अगली property है animation short hand property तो इस property की मतब से अब तक हमने जितनी भी property सीखी है वो सम हम single line of code से apply कर सकते हैं तो देखेंगे इसे अगर मैं इन सब को हटा दूँ animation name duration इन सब को मैं हटा देता हूं और यहां पर मैं सिर्फ कल दूँगा animation डाल दूँग इसको मैं नहीं हटाया औ और यहां मैं कल दूँगा animation तो यहां देखें अपने VS Code में दखा दिया कि यहां पर मैं नेम डाल सकता हूं duration यह पूरा single line of code में मैं साही property यूज कर सकता हूं तो मैं यहां पर नेम डाल दूँगा move और यहां हम duration देते हैं से 3 seconds timing function देते हैं इसको हम linear और डेले कर देते हैं 2 second iteration count infinite direction reverse करकर देख लेते हैं और fill mode कर देते हैं backwards तो देखते हैं क्या work कर रही है हमारी animation तो yes perfectly work कर रही है जितनी भी हमने property लगाए यह single line of code से सब work कर रही है तो इसलिए property बहुत ही चादा useful है animation तो guys यहां पर हमने CSS animation से जितनी भी related property थी सब सीख ली है पर हमने उसमें जितनी values हो सकती थी वो सब डालके नहीं देखी है तो आपका task यह है कि नीचे जो PDF की link दूँगा उसमें से आप सारी values देख हैं और सभी properties में सब डाल डालके practice करके देखें तो bye guys मिलते हैं किसी और वीडियो में happy coding